नमस्कार नियू स्टेट देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ अंजीत और वक्त हो गया है सबसे बड़ा मुद्दा का काफी वक्त से लब जहाद पर उठता शोर अब थमने की कगार पर है यूपी सरकार ने लब जहाद को आधार बना कर धर्मांतरन पर रोक लगाने की ठानी है और कैबिनेट से पास करा कर अध्यादेश लेकर आई है जिसका नाम है विधी विरुद्ध धर्म समपरिवर्तन प् परते मामलों के बीच इलावाद हाइकोट ने एक एहम फैस्ता सुनाया हाइकोट ने कहा कि किसी भी व्यक्ति को अपनी पसंद का जिवन साथी चुनने का मौलिक अधिकार है महज अलग अलग धर्म या जाती का होने की वज़े से किसी को साथ रहने या शादी करने से नहीं के परिवार को है ना ही किसी व्यक्ति या सरकार को अगर राज्या परिवार उन्हें शांती पूर्वग जीवन में खरल पैदा कर रहा है तो वो उनकी निजिता के अधिकार का अतिकमण है लेकिन अब योगी सरकार के अध्यादेश में भी न तो लब जिहाद का जिक्र है और नहीं लब महरेच के खलाफों यानि कि हाई कोट के फैसले के साथ यह अध्यादेश है यानि कि अध्यादेश में प्रेम पर प्रतिवंद नहीं है लेकिन छल, कपट, फरेब करने वालों पर शिकंजा जरूर कसेगा और यही मकसद भी था इससे पहले कौन सा प्रेम विवा है, कौन सा लब जिहाद है इस मामले पर भ्रम के हालात पैदा किये जा रहे थी और कई बार लब महरेच को लब जिहाद का रंग देकर भी महौल विगार दिया जाता है ऐसे में इन दोनों के बीज के अंतर को सफ़्ष्ट करना जरूरी हो गया था और यह अध्यादेश उसी अंतर को सफ़्ष्ट करता मसौधा परतीत होता है क्योंकि शादी के पहले या शादी के बाद अगर कोई धर्म परिवर्तन करता है इसके लिए जिला प्रशासन को जानकारी देनी होगी दो महिने पहले जानकारी देने के बाद डियम की सहमती के बाद यानि डियम की अनुमती के बाद ही धर्म परिवर्तन हो सकता है सरकार ये मानती है कि इससे धर्मांतरण पर सीधे-सीधे रोक लगीगी और छल कपट नहीं होगा आज हम चर्चा इसी पर करेंगे इसलिए हमने कारिक्रम का आज नाम भी दिया है लब ज्याद पर कानुनी तल्मा सबसे बड़ा जो फैसला है वो है उत्तरप्रदेश विधी विरुद्धर्म समपरिवर्तन प्रतिशेद अध्यादेश 2020 जो की आवशक है और उत्तरप्रदेश में कानुन विवस्ता को समाने रखने के लिए इनसाफ दिलाने के लिए महिलाओं को और विशेश रूप से जो अनुसुचित जाती जन जाती के लोग हैं उन लोगों को जो एक इनसाफ मिलेगा उस पर एक बड़ा फैसला कैबनेट ने लिया है धोखा धड़ि करना, छल प्रपंच करना, विश्वास घात करना और नाम बदल करके किसी लड़की को अपने जाल में फसाना फिर उससे बिवाहा का नाटक करना और फिर बिवाह का नाटक करने के बाद उसको फिर बहुत देनी अवस्ता में चोण देना जब तक उस लड़की को पता चलता है कि मैं जिससे साधी कर रही हूँ उसे जो समझात है वो नहीं है वो कोई और है और फिर जब पता चलता है तो गटना के बाद उसकी हत्या तक की जाती है कानून ब्यवस्ता का भी संकट खड़ा होता है इसलिए उत्तर प्रदेश में आध हम पहलाया जा रहा है कि ये लवज़ाद को लेकर के कानून है मैं फिर ये इसपस्ट कर देना चाहता हूँ कि मैंने अपनी पूरी रिपोर्ट में लवज़ाद शब्द का प्रियोग नहीं किया है हालांकि ये लवज़ाद शब्द वर्स दोजार नो में केरल हाईकोट ने पागलपन हो सकता है बेगाना हो सकता है परन्त प्यार में धोखा देने की परिमिशन किसी को भी नहीं है और किसी भी धर्म में नहीं है अब इसको लवज़ाद कर रहे थे ओधे आपको बता दें कि अभी अब हिस्षूर रहा था आपको इसमें जो कि बोल रहे थे कि जीक तरे से लड़कियों को इस अपने तरमत्रन करने का सो cooper होता है हत्याएं हो जाती है मारा पीटी होती है तलाग कहके उन्हें जी तरह से उसको लड़कियों की दुर्गत होती है यह मामले हज्जारों के रूप में प्रकास में आए तो निसीत तोर पे फैसला लिया गया कि जो लोग धर्मांतरन कराते हैं जबरन उस बेती को मारते पीटे हैं ऐसा कानून बनेगा कि अब कोई किसी को धर्मांतरन कोई करा नहीं पाएगा तो अशोक पांडे जी यह कानून धर्मांतरन के विरुद्ध है लब जिहाद के विरुद्ध है लब जिहाद की यार में धर्मांतरन का जो कुप प्रयास हो रहा था यह दुर्भाग ज प्रशनक है नाम संकर रख लिए आज अब साधी हो गई तो पता लगा नाम उनका दूसरा है दूसरे धर्म के हैं और उसके बाद उस लड़की को परिशान करते लेकिन सरकार तो यह नहीं कह रहे हैं कि लब जाद की आड में धर्मांतरन वो तो कह रहें कि सिदे-स धर्मांतर को कलाद की जोओता जहां आज वो रहा था उसके खलाब में धर्म पांतर ही मेड मतलब था उसरी वह भी उसके अंतरकत आता है इसमें कोई धर्मांतर में होगा अगर प्यार है तो कोई बेटी पतारी तो नहीं होगी अब जहाद नहीं होगा presumably विनोद बंसल जी बहुत स्वागत है आपका आपको लगता है कि जो सरकार कानून लेकर क्या है ठीक है या और परिवर्तन या और सक्कानून की जरुवत थी कानून का भी अध्यान करेंगे पूरा और उसके बाद कानून के पूरा ओवरॉल तो तब ही बताऊंगा मैं अपको लेकिन कुल मिला कि यह कि कम से कम एक पहल हुई है देश के अंदर एक पहली सरकार जिसने के किस तरह का एक कड़ा कानून बननानी कोशिश की है और यह स्वा लुख लब मैरी से तौलते हैं जो लोग जो है प्यार को और जिहाद से तौलते हैं यह बिलकुल विप्रिट अब बनोजी है एक तरह पाप है तरह यह प्यार को पाप नहीं तोला जा सकता तेके जो लोग आपकर का अगर सीबू अलीश चिन बन करके साधी करता है नवस्त करता है और लोग ऐसे मेरे पास अगरनत लिष्ट है आप आपफ और कर गया अपनी जिहाद्यों को अपनी लश्को पूतनी के लिए और उन्होंने आतंकबाद की राव में दखेल दिया या फिर जो इसलमिक सेख हैं अरब के सेख उनको बेश दिया तो यह जो एक सडियंतर के तहट यह कारिकम चल लाता है इनका उस पर रोक लगनी चाहिए थी नहीं के लिए लिएखृ में छाले हम किसी तरह की कई जाते हैं फॉर उस जो कैषि को सहो नहीं मता है यह मारे ऐसा कुछ नहीं हुताय हम सिर्वेशन के बात करते हैं बसदै मुद्दों से प्रचिका बाद कर हैं तो हमारे लिए कौन पुराया कौन अपना लेकिन प्रस्थन यह है कि जो दो के वाज के साथ तो उस पर रोक लग नीचे ऑगे दर्मान तरह रास्टन तरह है उसो पुरी तरह से प्तविद्ध किया जाना ते मौलाना लिकादری साथ स्वागत करेंगे इसने कानून का उन्हारे लिए लिए मैं पास ठॉमेटिक वाइलन्स का खानून है आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूँ महिलाओं के लिए भी हम्हारे पास खानून है सब को मालू है रहा सवाल योगी जी जो यूपी के मुख्यमंत्री बने है वो इसी एजटे के तहत तो बने है कि मुसल्मानों को किसी तरीखे से टार्गेट करो उनको तकलीफ दो उनको सता हो तो अब ये जो खानून बना है ये खानून सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम नौजवानों को परेशान कर ले के लिए बनाया गया है जिसको मैं इस खानून को बना है ये मुसल्मानों को बना है इसका मतलब आप मानते है कि लफ जहाद सही है ये जो अब तक के लव जहाद की जितने भी स्टोरीज बनाई गई नसर ये सारी स्क्रिप्ट लिखी जाती है ये नाकूर में लिखी जाती है ये पता है हमें कहां लिखी जाती है कहां प्लान किया जाता है किसी तरीखे से मुसल्मानों को ऐसे टार्गेट टरना है पैठी को इसलिए नारा गया जोडि सजागा नाबि देखिए हरियाणा के वाके है को पड़ीनिंदा की है अगर किसी बेखुस्फूस का पंडर किया जाए अशू कादरी को बोलने दिजे मौला न लिकाद्री साफ में कि मुला अली गादरी सबापने कहा कि मुस्लिम लड़कों को परिशान किया जा है। मैं आपसे जानना चाहता हूँ इस कानून में ऐसा क्या है जिससे मुस्लिम लड़के परिशान होंगा उनको परिशान किया रही है वो यही तो किया गया ना यहा कि दो साल के बाद आप स्क्रीन पर लाकर बो रहें के इसको धर्म परीवर्तन के लिए जो जोर्जबर्स्ती की जा रही थी अगर लड़की को यह पता नहीं ठा कि वो मुसल्मान है तो पिर दो साल तक क्या करते रहे तो प्रेशान करने वाली बात कहा है इस कानून में बोलिए परेशान करने वाली बात कही है। इसलिए कितने नौजवानों को अब ये खानून के तहट परेशान किया जाएगा कि इन्होंने धर्म के लिए तरह परीवर्तन के लिए जोर्दबदस्ती की उसके पर एक्षान किया जाएगा उसको तंग किया जाएगा और मुसल्मानों को परेशान किया जाएगा अब कोई बेटी नहीं मरेगी अब कोई बेटी पतारीत नहीं होगी यह इसलिए कानून है वो जो लड़की को गोली मारी गई उस घटना के मकड़ी निंदा करते हैं और उसको सजा देने की आपसे मान रहते हैं अब उसकी मान क्या कह रही ती उसको आप गोली मारो चौराए बेखा करके ऐसे दरीन दों को जीरे का कोई रख रही है तो बच जाती यह सो बिस्क्रिप्ट है साब अशोक पांडे साब उनको बोलने नहीं दे रहे हैं वो जो बोल रहे हैं उसको सुनिये तो सही वो जो बोल रहे हैं अशोक पांडे साब उसको सुनिये तो सही वो क्या कह रहे हैं वो पहले यह कहते थे मौलाना अली कादरी जो पहले यह कहते थे नहीं कहा लब जिहाद हो रहा है और क्या हो रहा है अब कानून बन गया तो कहने कानून लाकर के परिशान किया जा रहा है मैं आओंगा दोबारा आपके पास आओंगा राकेश पांडे साब मुझे बात बताईए ये परिशान करने वाला कानून दिखता है क्या जी देखे कोई भी कानून परिशान करने वाला दिखता नहीं है उसके implementation में परिशान करने की नियत हो सकती है लेकिन फिलहाल जो कानून बना है उसमें कोई ऐसी बात नहीं है जिस पर ये कहा जाए कि किसी व्यक्ति विशेश को या किसी वर्ग विशेश को परिशान करने लिए कानून बना है देखिए इसमें समवाइधानिक और कानूनी रूप से दो चीजे हैं एक तो कोई भी दो व्यस्क इस स्पेशल मैरेज आक्ट में अपने धर्म में रहते हुए शादी कर सकते हैं तो दो विभिन धर्म के लोगों को यदि शादी करना है तो शादी पे कोई मना ही नहीं है लेकिन यदि शादी जैसे पवित्र रिश्टे को सिर्फ इसलिए इस्तेमाल किया जाए कि हमें किसी के धर्म बदलवाना है और धर्म बदलवाने की नियत से ही इश्क हुआ प्यार हुआ और शादी हुई तो मेरे ख्याल से ऐसे व्यक्ति के साथ जो है कानूनी कारवाही होना आवश्यक भी है जो राइट टू प्रफेस्ट रिलिजन है हमारे हैं आटकिल 25 में अगर और किसी के रिलिजन के प्रवडर में पब्लिक और डिस्टरब होता है तो उसको रेगिलेट किया जा सकता है तो आज की तारीख में शायद सरकार ने ये मान के चल रही है कि इससे पुब्लिक ऑर्डर डिस्टरब करने वाले जो भी मैं आता हूँ सर अपको मेरे साथ अनुराग भदोरिया भी आ गए है प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के अनुराग जी स्वागत करेंगे कानून का आप तो ला नहीं पाए नई सरकार ने लागा देखे मैं फिर मुझे पूरा विश्वास है कि मैंने बहुत सुना है सब समाजवादी लोग या हम लोग सब लोग ने पहले बोला था आज भी बोल रहा हूँ कि कोई व्यक्ति चाहे किसी भी जात धरम का हो अगर किसी बच्ची के साथ धोके से सम्मंद बनाता है और उसके अपनी आइडेंटिटी छुपाता है उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी च स्काथ से लगया लए तो जब धरम परिवर्टन की बात आ रही थी तो सारी धर्मों की बात हेंडू मिसलिम से किसाए क्योंकि हिंदुस्थान की बात हुरी थी बनता है यसा कानून बना लेकिन आप भीलब अधू का नाम क्यों इस्तिमाल कर रहे थी जब आप उसको चानौ बीजेपी बाले नहीं लेते एक दम भूर गए हैं सोचिए आप लखीपूर की बच्ची की हत्या होगी उसके साथ अन्याए होगा भूर गए बुलंड सेर में बच्ची को जला दिया गया उसका नाम तक निलेते बीजेपी की लो क्यों भाई आखिर क्यों हम के कहते हैं किसी बिरुजगारी महंगाई किसानों पात्याचार जिससे हो रही है इस लिए लफ्ज्याद आप चला रहे lymph जाद से क्यों चला रहे हैं थे लफ्याद क्यों चला रहे हैं तो, हातरस की बच्ची बारवग्वन्ती के बच्चीं पे चल्चण ना हो। उतल पधाश की एक दली तुमकुमन्तिवि की हट्ट्र करते करते बचे बाप भी तो भावन करें का उन पशचो sax ओसके बडा वहाँ किना सम्म возьpन में परफ नथा हैं तो मैं समेधान करना चाहिए समेधान में शब्दों का इस्तिमाल नहीं संप्दों कंपर करती है तो उसमें भी तो करवाई होनी चाहिए, जो गैर कानुन है, जो शब्द गैर कानुन माना जाता है, उसमें करवाई होनी चाहिए, अगर इस शब्द गैर कानुन है, उसमें करवाई होनी चाहिए, अगर इस शब्द गैर कानुन होनी चाहिए, अगर इस शब्द गैर कानुन ह कर द नहीं कर रहा है क्लियर कर रहा हूं अनुराइक बदोर्य है विनोद वंसल्जी यह कह रहे हैं कि हम और रहे हैं कानुन का गुण्ड़ का इन चांटर करते हैं तो यह को जानुना फूंड़ के नाम परूदि कर रहा है दोखा दे किसी महिला को फसाता है उसके साथ धोका देता है तुझार कर रहा है तो दर दर चुपाँ रहे हैं सब्सक्राइब कर दोखा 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 दोखाइब कर दोखा दोखाएं मिलनी ही एक भाड़ोचा दोखा डिया हैं इस देश का सम्विधान ये इजाज़त देता है आपको अगर किसी चीज़ से दिक्कत है आप सरकार के पाँ जा सकते हैं कोड जा सकते हैं आपने का ये कानून परिशान करने वाला कोड जाएंगे आप इसको लेकर मैं आज दोपेर ही में टीवी चैनल से बात कह चुपा हूँ कि मैं जिस सीरत अनभी एकाडेमी का चेर्मेन हूँ इस एकाडेमी के तहट हम सुप्रिम कोड़ में इस खानून को चैलेंज करेंगे और सुप्रिम कोड़ से ये आगरे करेंगे कि ना सरिफ यूपी में बल्के ऑल ओवर इंडिया इस खानून पर पाबंदी लगाईगा के विरो दी रहे हैं जिए मैं हिंदुस्तान की बात करता हूं बीच में बढ़ते मुझे तो बोलने का मुझे ना मैंने तक ब्लगतार बोल रहे हैं आप लेकातार बोले हैं आप लिए बोल रहे हैं ह। की बच्च्चियों की बात कर रहा हूं आप आनून का स्वागत करते हैं विरोध करते हैं सिधा सवाल किया आमने आप पता दीजा प्लीज जा सचाहए हैं इन्हों ने लब्ज याद का सब्द का इसक्ट का इसक्माल लेकिन आज लब जियाद का सब कानूर में क्यों नहीं इस्तिमाल हो रहा है। मुझ को ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। कुछी बालु कि आगे जिए रिए रिए ये तब प्रोफे सेज़